नमस्कार मैं रवीश कुमार पहाडों में जितनी बर्फ नहीं गिरी है उसे कहीं जादा दिल्ली में सत्ता के गलियारों में बर्फ गिर चुकी है दो दिनों से दिल्ली में बर्फ की सिल्ली गिर रही है मगर कोई इसके बारे में बात नहीं करना चाहता एक ऐसी रिपोर्ट आई है जिससे पढ़ने वालों की सांसे जम जाती हैं और जो भी पढ़ता है अपना फोन बंद कर देता है कि कहीं कोई इस पर प्रतिक्रिया ना मांग ले पत्रकार इस रिपोर्ट को छोड़ बाकि सारी रिपोर्ट धुआधार तरीके से ट्वीट कर रहे हैं ताकि बर्फ की सिल्ली पर जितनी जल्दी हो सके धूल जम जाए बहुत मुश्किल से पत्रकार निरंजन टाकले नाम के एक रिपोटर ने एक जज की लाश पर जमी धूल की परत हटा कर यह रिपोट छापी है। थी, हमने कई लोगों से प्रतिक्रिया के लिए पूछा, दुबारा जब फोन किया तो फोन बंद था, सत्ता का डर सब को निहथा कर देता है, क्या वाकई एक CBI के जज़ की मौत से जुड़े सवालों से कहानी में इतने छेद हो सकते हैं कि आपको उस पार, छेद को उस पार क इसी रहस्यमई थ्रीलर सा है, जिसे पत्रकारिता के कोर्स में पढ़ाया जाना चाहिए, जो भी 25,000 से लेकर 5,000,000 तक फीस देकर पत्रकारिता पढ़ रहे हैं, उन्हें इस पर प्रजेक्ट करना चाहिए, और रात को रजाई के भीतर तौर्च की रोशनी में पढ़ना चा पढ़ी ना हो, जजों के पास वक्त नहीं होता, अगर पढ़ी होती, तो उन्हें क्या करना चाहिए था, क्या एक जच की मौत से जुड़े सवालों की फाइल दुबारा नहीं खुलती, अदालत को, कानून मंत्री को, देश के कारेकारी संगरक्षक प्रधान मंत्री को, क्य पढ़ी ना नियाए पालिका के बाहर के लोगों का भीतर बैठे लोगों पर भरुसा नहीं रहेगा, पत्नी, अपने पती और बेटा अपने पिता की मौत पर खामोश हो गए, उनका डर वाजीब रहा होगा, मगर जस्टिस लोया की डॉक्टर बहन ने तीन साल बात कहने की हिम्मत जुटाई है, लेकिन जब एक बहन ने बात कह दी, एक रिपोर्टर ने बात छाप दी, एक पत्रिका ने उसे लोगों तक पहुँचा दिया, फिर दिल्ली में पत्रकारों और नियाए जगत के लोगों की जुबान पर बर्व की सिलिकियों जम गई है, स्टोरी डरा पढ़ने से बताई जाती है, तीन साल बाद उनकी बहन के सवाल हड़ियों में छेद कर देते हैं, लगता है कि उनकी किसी ने हत्या की होगी और हत्यारा आराम से टीवी देख रहा है, उसने कायरवान मैगजिन के स्टोरी चुपके से पढ़ भी लियोगी, मुम्किन है इसे स्टोरी पर परदा डालने के लिए दिल्ली में हिंदू, मुस्लिम, मुद्दों की आंधी चल जाए, ऐसे मसले आ जाए जहां टीवी पर मौलाना और एंकरों के बीच जंग छिड़ जाए, लेकिन जब भी आंधी ठंती है, वो स्टोरी जहलकने लगती है, पत्रकारिता का एक दाई तो यह भी है, कि जब सारे लोग किसी स्टोरी को मरा हुआ छोड़ कर आगे चले जाएं, तो बहुत दिनों बाद वहां लोटा जाए, और देखा जाए, वहां कुछ और सुराग तो नहीं था, आप निरंजर टाकले की इस स्टोरी को केरवनमेगजिन.com पर इंडियासमा.co.in ने भी एक इस स्टोरी में अपना एक नया एंगल जोड़ा है, करनड अख़वार, वारता भारते और मल्यालम में छपने वाला अख़वार माधिमम ने भी इस रिपोर्ट को कवर किया है, दिल्ली के अख़वारों के दफ्तर में ओस पढ़ गए है, CBI के Special Court के जज़ बिजगुपाल लोया, सोहरा बुद्धीन एंकाउंटर मामले की सुनवाई कर रहे थे, जिस मामले में बीजेपी के राश्टरी अध्यक्ष अमिश्शा मुख्य आरोपी थे, मगर तीस दिसंबर 2014 को CBI के Special Judge, Special CBI Court ने, MB गोसावी ने अमिश्शा को इस आर जाते हैं वहाँ ये सवाल कौन पूछेगा कि अपील क्यों नहीं की जा रही है। लोया, नाम में किशन है, हरी भी है। लोया यार यार दिलाते हैं कि छूट तब दी थी कि जब अमिशा राजिस से बाहर हों। लेकिन उस दिन तो वह शा मुंबई में थे और शपत ग्रहन समारों में शामिल थे। एक दिसमबर 2014 की सुबर नाकपुर में जस्टिस लोया की मौत होती है। उन्होंने 15 दिसमबर 2014 को अपने सामने अमिशा की पेशी हुने की ऐलान की फैसला दिया था। 30 दिसमबर को नए जज एम जी गोसावी अमिशा को सभी आरोपों से बरीद कर देते हैं, कहते हैं कि उन्हें राजनिती कारणों से फसाया गया था। जज की मौत वाली स्टोरी में अमिशा का जिक्र सिर्फ संदर्व की बात है। बताने के लिए कि जज साहब कितने हाई प्रोफाइल मामले की सुनवाई कर रहे थे, इसका मतलब यह नहीं कि किसी पर इशारा किया जा रहा है। वो हम बिल्कुल नहीं कर रहे हैं मगर इसी एक कारण से यह भी लगता है कि जज लोया की मौत से जुड़े सारे सवालों को गंभीरता से लेना चाहिए ताकि किसी को उस संदर्वों पर शक ना हो। सुबा एक फोन आता है कि जज लोया मर गए हैं। निरंजन टाकले ने जज लोया की डॉक्टर बहन के हवाले से जो सवाल और घटना लिखा है आप उसे पढ़कर और सुनकर सिहर जाएंगे। कि बहन ने जो बात बताई उनके अनुसार परिवार का फैसला नहीं था कि नागपूर से लोया की लाश मुंबई जाएगी या उनके गाउं। बस परिवार के सदस्यों को फोन आता है कि उनकी लाश लातूर के गेट गाउं भेजी जा रही है। गेट गाउं में ये फोन आता है कोई पता नहीं है कि कौन फोन करने वाला है पुलिस अधिकारी कर रहा है कमिशनर कर रहा है जज कर रहे हैं कोई गेट गाउं में लोया के पिता रहते हैं। लोया की तीन बहने धूले जल गाउं और और अंगाबाद में लेती हैं। आखिर किस से पूछ कर जस्टिस लोया की लाश मुंबई की बजाए गेट गाउं भेजी जाती है। क्या उनकी पत्नी और बेटे से ये राय ली गई थी। यही नहीं लाश के साथ कोई सुरक्षा नहीं थी। कोई पुलिस वाला नहीं था। जब एंबुलेंस गाड़ी पहुँची और कोई प्रोक्रोकॉल नहीं था तो ड्राइवर अकेले एक जज की लाश को वो उसके घर पे मुंबई लेकर नहीं गेट गाउं जहां उसके बाप रहते हैं उस गाउं में पहुँचता है। जिन दो जजों के साथ जज लोया गए थे वे डेड़ महिने तक परिवार वालों से संपर्प नहीं करते। वे जज भी अपने सहयोगी की लाश के साथ गेट गाउं नहीं आते और नहीं बताते कि उनके एक साथी की मौत हो गई पत्नी को तो कम सकम बता ही सकते थे। महें नहीं के पत्नी के पत्नी को फेट पत्नी कौता है। शुझे, पेंटी बेल नहोनय झाम कि य待 कई हा नहोना होता मुझे कियाल मेल काद मेर नही उतिआ है। धर्सःट नहीं ह्ला बोचाओ में कला कता है। तब यहारा लेखा स्चाना करते नहीं है। जना समदे कुछा है। मुझे भक्कल जी हूँ करसो, तो उल्टना मिलाचे कारण, तो मना आसा वड़त होते की ते जटापटी मने ते निखाला, अड़ी में ते ने वड़ बड़ी पसो ताना, ते सब बसा हुजा कि मां काये, ते यह हूँ करता है, तो मुझे अधर्वाइज बाड़ी गार मुझे मुझे अधर मुझे काली बड़ते हैं मना, कि मा आसा कायी… जाई, नहीं, थोड़सा में आसा मने, कारपट में पढले होते हैं, और चंधा थोड़सा सुच्देशा का में आदे आपता, अड़ी थोड़सा जाउं थोड़सा वक्ड़ा में आपता, तांसा मनने आमी तना अक्सिजन वगरे देता ला, तांसा कहने है नहीं, तांसा मने आप में अगिए पर सेशेय सक्था नहीं, तांसा घंए लोगना होते है अगने थोड़सा सक्था पिसरय दिशे, शोड़सा और दिशे में, एक वाद दो आतना फोड़दों देता है, मजे तिया है अज हमचे दॉक्टर अन्राधा के कमरे में सम्विधान निर्माता डॉक्टर अंबेटकर की वी तस्वीर थी हमने ये वीडियो क्यारवा पत्रिका ने दी हम स्वतंतर रूप से संपर करने का प्रयास भी कर रहे थे नहीं कर पाए मराठी में जज लोया की बेहन और राधा बियानी बोल रही हैं जिनसे लोया काफी बात करते थे मामली बातों के लिए दवा भी उनी से पूस्टे थे इसलिए बेहन को पता था कि भाई को किस तरह की तकलीफ है उन्हें किसी प्रकार का दिल का रोग नहीं था पुस्टमॉटम रिपोर्ट में दिल का दौरा पढ़ने के जो कारण बताएगे हैं उससे डॉक्टर बहन सहमत नहीं है उन कारणों का उनके परिवार में कोई हिस्ट्री नहीं है बहन की आदत है डाइरी लिखने की वे हर दिन की बातचीत लिखती रहती थी उस बातचीत से बाद में उन्हें पता चला कि उन्हें मौत की सुचना कथित तौर पर RSS के कारिकरता इश्वर बहती से मिलती है जब वो लोटती है उन इस्परितियों में तब सोचते हैं कि वो मौत की सुचना लेकर कौन आया था कैरवा पत्रिका के रिपोर्टर ने इश्वर बहती से सवाल किया है मगर जवाब नहीं मिला है यही बहती हैं जो इस कहानी में जो कुछ दिनों बाद अनुराधा बयानी के घर जस्टिस लोया का फून लेकर जाते हैं अगर किसी जज का कोई समान घटना सल पर मौत होती है उदो लेकर पुलिस जाएगी या कोई बहती जाएगा वो कौन है अनुराधा के मन में सवाल दोड़ने लगता है कि जज का फोन एक इश्वर बहती को कैसे मिला जज की मौत होगी तो उनके समानों की जबती होगी उसका पंचनामा बनेगा यही नहीं अनुराधा की एक और बहन सरिता मंधाने के पास किसी जज का फोन आता है सरिता उस दिन लातूर में थी भाई की मौत की खबर मिलते ही लातूर के एक अस्पताल में भरती अपने भतीजे को लेने जाती है लेकिन वहाँ वही इश्वर बहती मिलता है जो फोन लेकर अनुराधा के घर गया था सरिता ने ध्यान तो नहीं दिया मगर यह सवाल धस गया कि यह इश्वर बहती कौन है जो भाई की मौत की खबर लेकर आया है बहती उन्हें कहता है कि नागपूर जाने की जरूरत नहीं वहां से लाश, एम्बुलेंस के जरिये गेट गाउं भेजी जा चुकी है वहती उन्हें अपने घर ले जाता है बहनों को बहुत बाद में ध्यान आता है कि एक जज़ की मौत हुई है ना पुलिस, ना प्रशासन, ना डीम, ना एस्पी आरेसेस का कथित तोर पर एक आदमी कथित तोर पर आरेसेस का एक आदमी इतना सब कुछ कैसे जानता है फैमिली के एंड पर एक आरेसेस का आदमी ये सारी चीज़ें क्यों कोडिनेट कर रहा था बॉडी जो वापिस पहुँची है उस पर खून के जो मार्क्स थे वो कहां से आए क्योंके हार्ट अटेक और पोस्ट मॉटम के बाद ऐसा कोई सवाल ही नहीं उठता है चश्मे, बेल्ट, कपड़ों पे कुछ ऐसे निशान थे कुछ ऐसी जैसे फैमिली कहती है उने लगा हाता पाई हुई हुई ये सारे सवाल उठते हैं उसके बाद फोन, एक जजज का फोन जिनको अगर नॉर्मल हार्ट अटेक में डेथ हुई है जिसमें पोस्ट मॉटम वैसे होने ही नीचे ये था बेना पैमिली के पूछे हुए वो फोन तीन दिन के बाद क्यों दिया जाता है दोनों आस तक बोलने की हिम्मत नहीं जुटा पाए मैं समझ सकता हूँ आपको भी समझना चाहिए बस इतना ही कहना है कि ऐसा भी क्या जीना कि इतना डरना चाहिए दिली में हरतोशभल, अपुरवानंद, शबनम हाश्मी, मनीशा सेठी और सइदा हमीद प्रेस कांफरेंस की और पूरी बात बताई यहां मीडिया के कैमरे और रिपोर्टर तो मौजूद नजर आ रहे हैं उमीद है आपको 23 नवंबर के अख़वारों में और तमाम टीवी चैनलों में इस ख़बर के बारे में पढ़ने को मिलेगा, देखने को मिलेगा मुम्किन है कि मीडिया, हिंदू, मुस्लिम का कोई नेशनल सिलेवस लेकर इतना हंगामा करेगा कि ये ख़बर उड़ जाएगी जैसे किसी जज़ की मौत की ख़बर तीन साल तक दबी रहती है यही खुबी भी है कि जब सब लोग इसे स्टोरी पर बोलने से कत्रा आ रहे हैं तीन-चार लोग प्रेस कॉंफरेंस कर रहे हैं और एक रिपोर्टर निरंजर टाकले भी इसी दुनिया का है जो ये स्टोरी कर देता है हमारे सही होगी उमा शंकर सिंग भी इस प्रेस कॉंफरेंस को कवर करने गए थे एक 48 साथ का जर्ज जो यकीनन वो प्रेशर में थे क्योंकि उन पे जैसे उनकी बेहनों ने बताया कि प्रेशर तो बढ़ा था उन पे मगर कोई उनकी लाइफ स्टाइल में कोई ऐसी चीज नहीं थी कि एक तो ये इतने काडियाक रेस्ट या हार्ट फेलियर से वो एकदम उनका खतम हो जाना ऐसी जना जाना उनके शादी में जाना नहीं चाहते थे उनको इसरार करके ले जाया गया और जो दो उनके फेलो जजिस थे उनका कोई पता नहीं था उनकी डेट बॉड़ी एक आटो में ले जाई गई हम सब एक ऐसी मैं कम से कब अपने आप बता सकती हूँ क्योंके मैं प्लैरिंग कर्शेन की मेंबर थी कहीं भी हम जाते थे तो कुछ नहीं थोड़ा बहुत प्रोटोकॉल गारियां कुछ तो मिलता था इस हालत में इतनी बेकर्सी की हालत में उनको आटो में डालके ले जाया गया तो बहुत से सवाल जैसे हरतोश पर ने कहा कोई नुआंस कोई जवाब नहीं है जाये पर बहुत को लेकर सवाल हितों थे हैं जाहिर है जान्च होने में किसी को क्या दिक्त हो सकती है बोलने में इतना डर क्यों लगता है जो आप मुझे मेसेज करा रहे दकर कर आपको डर लग गया और जवाब भी दे, बहन अनुराधा बियानी की बातों और अपनी जाज के आधार पर निरंजन टाकले ने मौत की राद से जुड़े, जो डिटेल जुटाए हैं वो डराने वाले तो हैं जज लोया नागपुर के VIP guest house रवी भावन में ठहरे थे, जहां उस वक्त कई जज, कई बड़े IAS, IPS ठहरे थे क्योंकि विधान सभा का सत्र होने वाला था जब सीने में दर्थ की शिकायत होती है तो उन्हें आटो से क्यों ले जाया गया, क्या उस guest house में कोई caretaker नहीं था, क्या कोई caretaker बिना caretaker वाले guest house में इतने IAS और just हैरते हैं, क्या उस guest house में एक भी गाड़ी नहीं थी, आटो डिक्षा कैसे आया, रवी भावन से 2 km की पताल लेकर कौन गया, वी आईपी guest house से एक judge को आटो में बिठा कर कौन ले गया था, जब मौत हुई थी तब मीडिया में खबर छपी थी, दिल का दौरा पढ़ने से मौत की खबर को सब ने समाने तोर पर लिया, किसी को शक भी नहीं हुआ, मगर अनुराधा बियानी और पताल से कुछ ऐसे सवाल निकालते हैं, जो पहली नजर में देखने पर वाकई, पत्थर से भी जादा ठोस लगते हैं, पोस्ट मॉटम के हर पन्ने पर एक व्यक्ति के दस्खत हैं, दस्खत के नीचे लिखा है कि यह लोया का चचेरा भाई है, अनुराधा बियानी कहती है कि उनका कोई चचेरा भाई नहीं है, रिकॉर्ड के अनुसार लोया का शव, इसे सौपा जाता इस चचेरे भाई को, मगर एम्बुलेंस में लाश लेकर तो सिर्फ ड्राइवर गया था, जिसे वो बाडी दी गई थी, वो आदमी कौन था और इस वक कहा है, क्या वो भी टी करने से बगेर पूछे, पोस्ट मॉर्टम कर दिया गया, बोडी को काट पीट दिया गया, उसके बाद कि उनकी बोडी, उनके कपड़ों के ऊपर खून के बहुत सारे निशान थे, जो कि पोस्ट मॉर्टम से नहीं हो सकते, इस से तो बहुत संदिग्द मामला बन जाता है, और ये लगता है कि जैसे शायद उनका, उनकी हत्या करी गई हो, और उसी के ठीक बाद, एक दूसरे जज़ को पॉइंट किया जाता है, उनकी जगह, जो अमिच शा क्योंकि अपियर नहीं हो रहे थे, उस पर कड़क होते हैं, तो उनका भी ट्रांसफर तबादला करके, और उसके बाद जो तीसरा जज़ आता है, वो फटा फट अमिच शा को उस केस में बरी कर देता है, सौराबुद्दीन वाले मामले में, और उसका अपील भी, CBI ने, जिन्नोंने एक हजार पेज से जादे की चार्ट शीट फाइल करी, अमिच शा वगेरा के खिलाफ, CBI ने उस बहुत ही गंभीर SIT Investigation की जरुवत है, या JPC Inquiry की जरुवत है, और दूसरा ये, कि अमिच शा को जो बरी किया गया, वो कितना सही है, और उस पर CBI ने अपील क्यों नहीं फाइल करी, ये दोनों बहुत गंभीर मामले हैं. रिपोर्ट बहुत लंबी है, और डराओनी भी है, अगर एक जजज की मौत से जुड़े सवाल अधूरी रह सकते हैं, तो हम किस व्यवस्ता में जी रहे हैं और किस के भरोसे? कैरवन पत्रिका ने एक और रिपोर्ट शापी, इस रिपोर्ट के बाद जिसमें बताया गया है कि एक जजज को, एक जजज ने इस केस को निप्टाने के लिए कथित रूप से जजज लोया को 100 करोड के रिश्वत की पेशकश भी की थी, इसका जिक्र यहां नहीं क्योंकि जज की मौत से जुड़े सवाल अभी खतम नहीं हुए, आप समझ गए होंगे कि क्यों दिल्ली पर बर्फ की सिल्ली पड़ी है, क्या एक जजज की मौत की जाच से लेकर पोस्टमॉटम रिपोर्ट तक में इतने अंतर हो सकते हैं, सुननदा पुशकर की पोस्टमॉटम रि की शव देख लिया था, उसका पोस्टमॉटम भी उसी वक्त कर लिया गया था, मगर पोस्टमॉटम रिपोर्ट में मृत्यू की सूचना का वक्त सवा 6 बजे है, पोस्टमॉटम शुरू होता है 10 बचकर 55 मिनट पर, और खत्म होता है 11 बचकर 55 मिनट पर, अगर मृत्यू की सूचना छे बजे हुई तो परिवार वालों को क्यों नहीं बताया गया सवालों को सोचिए सोचिए अगर एक जज की इस तरह से मौत हो सकती है आपका क्या होगा जाहिर है मौत का समय और पोस्ट मॉटम की समय को लेकर दो तरह की राय आ गई यहां पर डेथ हुई थी 2014 में उसके दो महिने बाद जहां तक फैमिली कहती है लड़के ने एक चिट्थी चीफ जस्टिस को लिखी थी कोई आक्शन नहीं हुआ था प्रोब का डिमांड था फैमिली ने 2016 में रिपोर्टर को अप्रोच किया है और रिपोर्टर ने इस पे काम शुरू किया है निरंजन, बहदर दिलेर और बहुत ही अच्छा रिपोर्टर है कुछ कारणवर्ष रियर स्टोरी कैरी नहीं हुई है हमें महिना पहले रिपोर्टर ने अप्रोच किया और जो डीटेल्ज उनके पास थे हमने वो सारे डीटेल्ज देखे और फैसला किया कि हमें उसमें और च्छानवीन करनी है वो च्छानवीन हमने शुरू की ये रिपोर्टर ने वापस जाके बहुत महनत से जो जो चीजहें हमें चाहिए थी वो सारी पता की हैं, विडियो पे, रिकॉर्ड पे हम सब को लेके आए हैं, जब ये सब काम हो गया और जब हम संतुष थे हर स्टेप पे, तो हमारी कैरबान टीम ने, एडिटोरियल टीम ने, डिसिजन लिया कि अब स्टोरी तयार है, we will run with it, बैसे जज को आटो रिक्षर में ले जाना, ऐसे हस्पताल में जहां पर ECG नहीं है, कोई लोकल आदमी का वहां पर ना होना, पोस्ट मॉटम क्यों किया गया बिना पर्मिशन के, फैमली को पोस्ट मॉटम और मौत के बाद क्यों इकला दी गई, हॉस्पिटल से ही क्यों नहीं फोन गए, फैमली को जो टाइ जहां फैमली रहती है, वहां क्यों नहीं वापिस भेजा गया? में जिसके सुनवाई चल रही थी, कायदे से मीडिया की की आंख, कान उस मामले पर लगे होने चाहिए थे, बहुत हैरानी की बात है कि उसके सुनवाई कर रहे है, जैसके मौत हो जाती है, और मीडिया उसको इस तरह से चला देती है, जैसे कोई एक साधरन मौत हुई हो, औ सोचे अपुरवानन नहीं होते, हर्तोस बल जैसे पत्रकार कैरवन मैगजीन अगर नहीं होती, प्रशान बुशन जैसे लोग नहीं होते तो यह स्टोरी सामने नहीं आपाती है, क्या इस रिपोर्ट को यूहीं अंदेखा कर दिया जाना चाहिए, किसके हित में सवालों को चाहिए, एक जज की मौत होती है, उनका बेटा और पत्नी बोलने का साहस नहीं जुटा पाता है, तो क्या भारत के मुख्य नया इधीश को उन्हें सुरक्षा का भरोसा नहीं देना चाहिए, उन्हें बोलने का होसला नहीं देना चाहिए, आखिर जब एक नागरिक डर के क पारण जीने का बोलने का होसला छोड़ देगा तो कौन होसला देगा सम्विधान के संग्रक्षन के तौर पर संग्रक्षन के तौर पर सुप्रीम कोट के मुख्य नयधीश उसे होसला नहीं देगे तो कौन देगा क्या सत्ता को हमने डर का चादर बना लिया है कि वो डराती और हम इस डर की चादर को तान कर सोते रहेंगे, उसके नीचे डर से कापते रहेंगे, सवाल सिम्पल है, जज़ तमाम तरह के मामलों की सुनवाई करते हैं, बहुत मुश्किल है कहना कि किसी की हद्त्या का संबंद किस मामले से था, मगर क्या ये जानना जरूरी नहीं कि एक परियावरन पर ये खत्रा किसी एक वक्त में नहीं और किसी एक देश में नहीं है हमारे साथ ही इस हिर्देश जोशी अभी जलवाईू परिवर्तन सम्मेलन कवर करने जर्मनी गए थे तो उन्हें पता चला कि बस्तर और जारखंड की तरह वहां भी हमबक के जंगलों में पावर और माइनिंग कमपनियों के खिलाफ आंदोलन चल रहा है इस आंदोलन में उन्हें जारखंड भी दिखा, 36 गड़ भी और हिमाले में सतर के दशक में चला चिप को आंदोलन भी दिखा जर्मनी के बॉन शहर में हुए जलवायू परिवर्तन संबेलन के वक्त जहां एक ओर दुनिया भर से इकठा हुए कई लोग कोईले के इस्तिमाल के खिलाफ नारे लगाते रहे, वहीं दूसरी ओर, यहां से कुछ किलोमेटर दूर, मुठी भर लोग, धर्ती के सबसे पुराने जंगलों में से एक को बचाने के लिए लड़ते दिखे बॉन से कोई 50 किलोमेटर दूर ये हमबख पॉरेस्ट, आज खत्म होने की कगार पर है इन जंगलों को बचाने के लिए लड़ रहे लोग कहते हैं कि पुलीस दवन का खत्रा हर वक्त यहां मड़राता रहता है हमसे बात करते वक्त ह्यूगो और उनके साथ ही चहरा दिखाने को तयार नहीं हुए हमबख जंगलों का 90 फीसद हिस्सात काटा जा चुका है दुनिया की सबसे बड़ी कोईला माइनिंग कमपनियों में से एक आर डेबलू ई को यहां जमीन के नीचे दबे ब्राउन कोल का ठेका मिला है जो बिजली बनाने के लिए इस्तिमाल किया जा रहा है बॉन से कोई डेर घंटे की दूरी पर यह जो जंगल है यह आज बहुत खत्रे में है और इस जंगल का नाम हमबाख फॉरेस्ट है प्याहते हैं और अजय प्याहते हैं दो फशया है बढ़ बढ़े में हैं होजा कर्णा है घुरेस्ट हैं जोब एक्ट टीचे जारे गॉरेस्ट है है इन प्रदर्शन कारियों ने पुलीस और माइनिंग के लोगों को भीतर घुसने से रोकने के लिए जंगल में प्रवेश करने वाली सलकों को काट दिया है मध्यभारत की जहारखंड या चातीसगर की तरह यहां भी लोगों का संघर्श सता के साथ साफ दिखाई देता है और जो मैसेज यहां पर लिखा हुआ है उसको समझने की कोशिश करते हैं साफतर पर यह तो दिखा ही दे रहा है कि यह पुलीस के लिए लिखा गया मैसेज है कि बाखना डोगा यह ज़्माज इवरीजर की वैज कि लखानी इतरिर की साश हो तो इस प्रिखार जव में यह ख lotta क्ना के लिखांगी यह। of the humans who or you're you're part of society that turns good approaches of humanism into capitalist approaches fascist approaches and who take and to say that they would justify like fight for the right picture mujahe di khai derai brab banner laga is my life respect existence or expect resistance तो यह साफतार पर दिखाता है कि किस तरह से जंगल को बचाने की लडाई जो है वो लडाई किसी एक देश के भीतर नहीं है पूरी दुनिया में है resources को बचाने की और आक्रमन भी देश के भीतर नहीं है तमाम दुनिया के अलग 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 देशों में मुक्तलिफ इलाकों में अपने तरीके से हो रहा है जलवाई परिवर्तन वारता में भले ही जर्मनी पूरी दुनिया के देशों को कार्बन उत्सरजन कम करने की नसीहत देता हो लेकिन ये सच है कि आज यूरोप का सबसे बड़ा कार्बन उत्सरजन के लिए जम्मेदार है और इस सच का गवाह हमबक जंगलों से लगी एक कोईला खदान करीब 84 वर किलोमेटर में फैली ये यूरोप की सबसे बड़ी कोल माइन कही जाती है जिससे सालाना चार करोड टन ब्राउन कोल निकाला जा रहा है इससे पैदा होने वाली बिजली परियावरन के लिए बेहत खतरनाक गैसे उत्सरजित करती है ज्यादतर बिजली निर्यात कर दी जाती है और जंगलों को बचाने के लिए ऐसी लडाई दुनिया भर में चल रही है मद्य भारत के बस्तर और जहरखंड से लेकर हिमाली राज्यों में चल रहे संघर्ष की जलक हमबक के जंगलों में दिखती है यहां आकर हमें लगा कि जैसे सत्तर के दशक में चला उत्तराखंड का चिप को आंदोलन योरोप में हमबक के जंगलों में उतराया हो तब गवरादेवी गड़वाल के जंगलों को बचाने के लिए महिलाओं के साथ पेड़ों से चिपक गई और यहां ऐसे ही ट्री हाउस बना कर रह रहे हैं लोग अब हमबक में पेड़ों के कटने से पहले खुद मर जाना चाहते हैं हमबक में ये तमाम पर्यावरन प्रेमी जर्मनी से ही रही बलकि दुनिया के अलग अलग देशों से इकठा हुए हैं इंग्लेंड, अमेरिका, कैनेडा, इटली और स्पेइन से यहां डेरा डाले हुए ये सामाजिक कारिकरता हमबक के बचे खुचे अस्तित्तु को लुटने से बचाने के लिए लड़ रहे हैं वेल रहेषदी हैं ये इक अशिया फ्या शुचे लगर श्यायश को इसस्ट्प्रश कि अशिORD लॉस मेशको बचित अन्या कि अथ वोल्तित्स बचाँ है कि अ्यु मेश में अधर ऑदक्ना है और अाला विवयोस Peanut फो WOR ताब I personally will not take up arms. I will blockade this area and I will protect it for as long as I can. But I will not take up arms. The people who do take up arms and protect this with more extreme means, I support it. Christian 8 के रामकिशन दुनिया भर में आपदा और जंग से जूज रहे लोगों के बीच राहतकारियों से जुड़े हैं. उनका कहना है कि हमबख में जर्मन सरकार जैसी अंदेखी कर रही है, वो लोगों के गुसे को बढ़ाने और एक शांतिपून संगर्ष के हिंसक बन जाने का रास्ता तयार करता है. जो प्राकरतिक संसादन है, वहां पर सरकार और जो कंपनीों की हमेशा कोशिच रहे है कि कैसे उस पर कभजा किया जाए, जिसके विरोध में लोकल लोग जो अस्थानिये लोग हैं, उनका हमेशा से विरोध रहा है क्योंकि वो उनका जीवन उस पर निर्वर करता है, उनकी संस्कृति उस पर निर्वर करती है, तो यह हमेशा से एक गुंद रहा है दोनों के बीच में, और जिस तरह से पूरी कोशिच की जा रही है कि प्राकरतिक संसादनों को पूरी तरह से अपने कबजे में लिया जाए, मेरा अनुवर भारत में और भारत के बाहर भी यह रहा ह एक ऐसे वक्त में जब जर्मनी दुनिया को साफ उर्जा के इस्तेमाल के नसीहत दे रहा हो, हमभख दुनिया के ताकतवर देशों को आईना दिखाता है, यह एक नसीहत हमारी सरकार के लिए भी है, जहां वन्द संपदा से सम्रथ जंगलों से बार बार आदिवासियों को विस्थापित होना पड़ता है, जर्मनी में हमभख के जंगलों से हिर्देश चोशी, एंडी टीवी इंडिया के लिए काम नागरी के लिए भी जवाब जरूरी है, वरना सब को लगेगा कि जब एक जच के साथ ऐसा हो सकता है, तो फिर किसी के साथ भी ऐसा हो जाएगा, मैं भी आप से एक बात कहना चाहता हूँ, मुझे भी डर लगा था, लेकिन इसलिए इसे किया, ताकि अनुराधा बियान ने नहीं बोला, ऐसा नहीं है, हम भी डरते हैं, मगर इस डर से मुक्ती का यही रास्ता था कि इसे स्टोरी को लेकर आपके सामने आ जाए, अब जो हो ना हो, हो जाए, मुझे उमीद है कोई बोले ना बोले, भारत के प्रधान मंतरी और भारत के मुख्य नायदीश जरूर बोलेंगे कि डरने की बात नहीं है, जो सवाल है, उनकी जाच होगी और होकर रहेगी, ब्रेक के बाद भारत से उड़कर चलेंगे जर्मनी